जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जब क्लास 11 बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में Class 11 history का चैप्टर 7 यूरोप की बदलती हुई संस्कृति के टॉप ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि आपके Class 11 बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि आप टर्म 2 में भी आप अपने रिजल्ट को अच्छी तरह बेहतरीन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए लिए गए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंटफुल होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि जो क्लास 11 का टर्म 2 का एग्जाम्स होगा वो किस टाइप से होगा, इसका पैटर्न क्या होगा। तो फ्रेंड्स, आपका जो टर्म 2 का एग्जाम्स होगा वो आपका सब्जेक्टिव एग्जाम्स होगा। टोटल मार्क्स की बात करें तो टोटल 40 मार्क्स का एग्जाम्स होगा। फ्रेंड्स, यदि बात करें क्वेश्चन की तो दोस्तों 2 नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो 5 ठो रहेगा, नहीं 10 मार्क्स का जो है फ्रेंड्स वो 2 नंबर वाला क्वेश्चन रहेगा। 3 मार्क्स वाला क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो 3 ठो रहेगा, यानी 15 नंबर का 3 नंबर वाला क्वेश्चन रहेगा, यानी जिसका आंसर आपको वही 40 से 50 शब्दों में लिखना है। और यदि बात करें 5 नंबर वाला तो 5 नंबर वाला 3 क्वेश्चन रहेगा, यानी 15 नंबर का, जिसका आंसर आपको 100 शब्दों में लिखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन बताया जाएगा ये सभी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंटफुल होने वाले हैं। तो चलिए इस सुपर फास्ट वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि पुनर्जागरण काल की विशेषता को लिखिए। यानी आपको, आपको बताना है कि पुनर्जागरण काल की क्या विशेषता थी, आपको लिखना है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन में कभी ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पुनर्जागरण काल की विशेषताओं की वर्णन करें। दोस्तों, क्वेश्चन में किसी टाइप से भी पूछा जा सकता है, लेकिन आपको आंसर करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये है जो ये जो क्वेश्चन है ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका जो आंसर है वो 100 शब्दों में लिखना है। तो फ्रेंड्स, यदि आप 5 नंबर वाला क्वेश्चन पूछे तो आपको यहाँ पे 3 पॉइंट लिखना काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि पहला पॉइंट जो आपको लिखना है फ्रेंड्स वो लिखना है कि परिचय, यानी इसका इंट्रो देना है। उसके बाद आपको मेन पॉइंट लिखना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। उसके बाद निष्कर्ष लिखना है। यदि आप इन सभी तीनों पॉइंट को लिखते हैं तो आपका एग्जामिनर एक भी नंबर नहीं काटेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले पूछ रहा है फ्रेंड्स कि पुनर्जागरण, तो पहले हम लोग समझते हैं आखिर पुनर्जागरण होता क्या है। दोस्तों, पुनर्जागरण दो शब्दों के मेल पुनः प्लस जागरण से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ फिर से जागना होता है। यानी आपको यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो पुनर्जागरण है वो दो शब्दों के मेल पुनः प्लस जागरण से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ की बात करें तो इस जिसका शाब्दिक अर्थ फिर से जागना होता है। अर्थात विभिन्न क्षेत्रों में होने वाले प्रगति को पुनर्जागरण शब्द से संबोधित किया गया है। यूरोप में 14वीं सदी से 17वीं सदी के काल को यूरोप का पुनर्जागरण काल कहा जाता है। यानी यूरोप के बीच 14वीं सदी से लेकर के 17वीं सदी के काल को यूरोप का पुनर्जागरण काल कहा जाता है। दोस्तों, ये तो आपका इंट्रो था, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि पुनर्जागरण काल की विशेषता, तो यहाँ पे आपको कम से कम 5 विशेषता लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हेडलाइन में किया गया है कि पुनर्जागरण काल की विशेषता। तो 14वीं से 17वीं शताब्दी के दौरान यूरोप के कई क्षेत्रों में बदलाव आए जो पुनर्जागरण काल की विशेषता के तौर पर जाना जाता है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट जो है फ्रेंड्स वो पॉइंट है कि इस पुनर्जागरण काल के दौरान कलात्मक विकास हुई, जिसमें मुख्य रूप से चित्रकला, स्थापत्य कला, नृत्य कला, मूर्तिकला, लेखन कला इत्यादि क्षेत्र में विकास हुआ। यानी ये बोल रहे हैं फ्रेंड्स कि पुनर्जागरण के दौरान यानी 14वीं से 17वीं शताब्दी के दौरान कलात्मक यानी कला के क्षेत्र में विकास हुई, जिससे मुख्य रूप से चित्रकला, स्थापत्य कला, नृत्य कला, मूर्तिकला, लेखन कला इत्यादि क्षेत्रों में काफ़ी मात्रा में विकास हुआ। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स वो बोल रहा है कि पुनर्जागरण काल के दौरान ही धार्मिक सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई, यानी पुनर्जागरण काल के दौरान चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के दौरान धार्मिक सुधार धार्मिक सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई। इसके अंतर्गत यह देखा जाता है कि चर्च एवं पोप के अंतर्गत जितनी भी बुराइयां विद्वान थे उनको समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स आपको आपके स्क्रीन पर है कि मानवतावादी गुणों का विकास हुआ, यानी पुनर्जागरण के दौरान मानवतावादी का विकास हुआ, अर्थात पुनर्जागरण काल के दौरान लोगों में नैतिक गुणों का विकास भी हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि उद्योग, साहित्य, तकनीकी एवं अन्य सेवाओं में भी विस्तार हुआ। यहाँ पे बोल रहा है कि उद्योग के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, तकनीकी के क्षेत्र में एवं अन्य सेवाओं में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में विस्तार हुआ। ये तो आपका first question friends, first question था जो कि पाँच मार्क्स वाला क्वेश्चन था। यदि आप इतना लिखते हैं तो आपका एग्जामिनर एक भी मार्क्स नहीं कटेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन टू में दिया गया फ्रेंड्स कि पुनर्जागरण काल के महत्व एवं प्रकाश पर प्रभाव डाले या फिर वर्णन करे। तो दोस्तों पुनर्जागरण काल में क्या महत्व था, इस पे क्या प्रकाश डाला गया, इसके इसके बारे में आपको लिखना है। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन बताइएगा इन सभी क्वेश्चन को आपको अपनी कॉपी में लिख लेना है और आपका एग्जाम जब तक नहीं होता है तब तक पढ़ते रहना है ताकि आपको क्वेश्चन सभी क्वेश्चन का आंसर अच्छी तरीके से याद हो जाए। तो यहाँ पे पुनर्जागरण का जो डिफिनेशन है दोस्तों वो लिखा गया है कि यूरोप में चौदहवीं सदी से लेकर सत्रहवीं सदी तक के काल को यूरोप का पुनर्जागरण काल कहा जाता है। इस काल के दौरान यूरोप में काफ़ी प्रगति बदलाव हुआ जो इस पुनर्जागरण काल के महत्व प्रभाव को प्रस्तुत करता है। आगे बढ़ रहा फ्रेंड्स कि पुनर्जागरण के महत्व एवं प्रभाव को नियमित तरीके से समझा जा सकता है, यानी पुनर्जागरण काल का जो महत्व है उसको नियमित तरीके से समझा जा सकता है। फर्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स कि इस पुनर्जागरण काल के दौरान यूरोप में विज्ञान एवं दर्शन के क्षेत्र में काफ़ी प्रगति हुआ, यानी पुनर्जागरण के दौरान जो है फ्रेंड्स वो यूरोप में विज्ञान एवं दर्शन के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा में विकास हुआ, काफ़ी प्रगति हुआ। फलस्वरूप अंधविश्वास, कट्टरता, असहिष्णुता का विरोध किया गया। इसके अलावा प्राकृतिक विज्ञान, खगोल विज्ञान, गणित विज्ञान, रसायन विज्ञान, औषधि विज्ञान के क्षेत्र में भी काफ़ी प्रगति हुआ। यानी पुनर्जागरण काल के दौरान जो है वो प्राकृतिक विज्ञान, खगोल विज्ञान, गणित विज्ञान, रसायन विज्ञान, औषधि विज्ञान के क्षेत्र में भी काफ़ी प्रगति हुआ। यानी विज्ञान के क्षेत्र में देखा जाए तो काफ़ी मात्रा में काफ़ी ज़्यादा पैमाने पर यहाँ पे विकास हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स कि इसका प्रभाव कला के क्षेत्र में व्यापक रूप से देखा जाता है, यानी कला के क्षेत्र में इसका प्रभाव पड़ा क्योंकि चित्रकला, मूर्तिकला, संगीत कला आदि कलाओं में काफ़ी प्रगति हुई। यानी पुनर्जागरण के दौरान चित्रकला, मूर्तिकला, संगीत कला आदि कलाओं में भी काफ़ी प्रगति, काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि मानवतावाद के क्षेत्र में हुए बदलाव इस पुनर्जागरण महत्व को प्रदर्शित करता है, क्योंकि इससे मानव के भौतिक गुणों में काफ़ी परिवर्तन होता है। यानी मानवतावादी के दौरान यहाँ पे जो पुनर्जागरण काल के दौरान वो मानव के भौतिक गुणों में भी काफ़ी परिवर्तन देखा गया था। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स वो आपके स्क्रीन पर है कि चौदहवीं सदी से पहले नाम मात्र का साहित्य लिखा जाता था। यानी चौदहवीं सदी से पहले जो है यहाँ पे सिर्फ नाम मात्र यानी नहीं के बराबर साहित्य को लिखा जाता था, किंतु अब बड़े पैमाने पर आधुनिक भाषा में, आधुनिक भाषा लैटिन एवं यूनानी भाषा में साहित्य की रचना होने लगी। यानी चौदहवीं शताब्दी के बाद, चौदहवीं सदी के बाद यहाँ पे बड़े पैमाने पर आधुनिक भाषा एवं यूनानी भाषा में साहित्य की रचना होने लगी थी। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स कि इस पुनर्जागरण काल के दौरान छापा खाना, कागज, बारूद का विकास हुआ। भारतीय पद्धति यानी कई चीज़ों का विकास हुआ। यानी पुनर्जागरण काल के दौरान छापा खाना, कागज, बारूद का काफ़ी ज़्यादा मात्रा में विकास हुआ था। तो फ्रेंड्स ये तो आपका पॉइंट था, इसका निष्कर्ष क्या है? तो इसका निष्कर्ष में यहाँ पे दिया गया फ्रेंड्स कि अतः उपरोक्त कथनों से यह स्पष्ट होता है कि होता है कि काल एवं वैज्ञानिक विकास एवं प्रगति का क्रांतिकारी युग था। यानी यहाँ पे जो निष्कर्ष दिया गया फ्रेंड्स वो निष्कर्ष कुछ इस टाइप से दिया गया है। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री में दिया गया फ्रेंड्स जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है कि पुनर्जागरण काल के उदय होने के किन्हीं पांच कारणों का वर्णन करें। यानी पुनर्जागरण काल के उदय होने का क्या कारण था, उन सभी पांच कारणों को आपको विस्तार से वर्णन करना है। तो दोस्तों यदि पुनर्जागरण से कोई भी क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आपको पुनर्जागरण का डिफिनेशन जो है उसको लिखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि पुनर्जागरण दो शब्दों के मेल पुनः प्लस जागरण से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ फिर से जागना होता है तथा विभिन्न क्षेत्रों में होने वाले प्रगति को पुनर्जागरण शब्द से संबोधित किया गया है। यूरोप में चौदहवीं से चौदहवीं सदी से सत्रहवीं सदी के काल को यूरोप का पुनर्जागरण काल कहा जाता है। तो दोस्तों ये तो पुनर्जागरण का डिफिनेशन था। इसी के बारे में यहाँ बोल रहा है कि उपरोक्त संदर्भ में यहाँ तक कि यूरोप में पुनर्जागरण के उदय के कारणों का प्रश्न हो तो उसे निम्नांकित बिंदुओं से समझा जा सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स कि पुनर्जागरण काल के उदय होने के किन्हीं पांच बिंदुओं का वर्णन करें। तो आपको पांच बिंदु लिखना है। पहले फर्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स कुस्तुनतुनिया, दूसरा पॉइंट है धर्मयुद्ध, तीसरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, चौथा अन्वेषण और पांचवा जो पॉइंट है वो सामंतवाद का पतन। फ्रेंड्स यदि आप पॉइंट बाय पॉइंट आंसर लिखते हैं तो आपका जो कॉपी है जो आप आंसर लिखेंगे उस आंसर को आपका एग्जामिनर एक मार्क्स भी नहीं काट सकता है। फर्स्ट पॉइंट को हम लोग समझते हैं फ्रेंड्स कि कुस्तुनतुनिया का पराजय। तो चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुनतुनिया पर तुर्की ने कब्जा कर लिया। बोल रहा है कि चौदह सौ तिरपन ईस्वी में जो है वो कुस्तुनतुनिया पर तुर्की ने कब्जा कर लिया। तुर्की ने अत्याचार से बचने के उद्देश्य से कुस्तुनतुनिया के विद्वान, साहित्यकार एवं कलाकार भागकर इटली पहुंच गए। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गया, यहाँ कुछ तो दुनिया है, यहाँ पे होगा कुस्तुनतुनिया। जो कुस्तुनतुनिया के विद्वान, साहित्यकार और कलाकार थे वो भागकर इटली पहुंच गए। आगे बोल रहे फ्रेंड्स कि वहां पहुंचकर उन्होंने कई रचनात्मक कार्य किए जिससे साहित्य के क्षेत्र में एक बड़ी प्रगति हुई। यानी उन लोग जब वहां पे पहुंचे तो उन लोगों ने रचनात्मक कार्य किए जिससे साहित्य के क्षेत्र में काफी ज्यादा प्रगति हुआ, जिससे पुनर्जागरण के उदय का कारण बना। ये तो आपका फर्स्ट पॉइंट था फ्रेंड। दूसरा जो पॉइंट है वो है धर्म युद्ध।
बोल रहे फ्रेंड्स कि मध्यकाल में ईसाई धर्म इस्लाम धर्म के बीच संघर्ष हुआ, जिसे धर्म युद्ध की संज्ञा दी गई। बोला कि मध्यकाल के दौरान जो है वो ईसाई धर्म और इस्लाम धर्म के बीच संघर्ष हुआ, जिसे धर्म युद्ध की संज्ञा दी गई। इस धर्म, इस युद्ध में दोनों धर्मों की संस्कृतियों में आपदा प्रदान हुई एवं धर्म युद्ध के कारण ईसाइयों ने यूरोप के विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति का कार्य किया। यानी धर्म युद्ध के कारण जो है फ्रेंड्स वो ईसाई ईसाई जो लोग हैं उन लोगों ने यूरोप के विभिन्न यानी कई क्षेत्रों में प्रगति कार्य का शुरुआत किया। अगला जो पॉइंट है फ्रेंड्स वो पॉइंट है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी पुनर्जागरण के उदय का मुख्य कारण है। बोला कि अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार है वो पुनर्जागरण का एक मुख्य उदय मुख्य उदय का कारण है। यूरोप अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के माध्यम से अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर लिया, जो यूरोप में प्रगति में सहायक हुआ। बोल रहा है कि यूरोप जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के माध्यम से अपनी आर्थिक स्थिति को काफ़ी ज़्यादा मजबूत कर लिया, जो यूरोप में प्रगति में काफ़ी ज़्यादा सहायक हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि अन्वेषण। अन्वेषण यानी रिसर्च या फिर सर्च। यूरोप में आर्थिक स्थिति मजबूत होने के फलस्वरूप खोज एवं अन्वेषण में भी रुचि बता जताया। यानी यूरोप में जब आर्थिक स्थिति मजबूत हो गई तो वहाँ पे जो फलस्वरूप है खोज एवं रिसर्च में भी काफ़ी ज़्यादा रुचि जताया। यही कारण है कि यूरोप के लोग ने भारत, अमेरिका, ब्राज़ील जैसे कई देशों की खोज की। यानी इसी कारण से दोस्तों यूरोप के जो लोग हैं उन लोगों ने भारत, अमेरिका, ब्राज़ील जैसे कई देशों की भी खोज की। नेक्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड्स वो है कि सामंतवाद का पतन। सामंतवाद के पतन के पश्चात यूरोप में कृषि, व्यापार, उद्योग, साहित्य, कला आदि में भी प्रगति हुई। बोल रहा है कि सामंतवाद के पतन होने के पश्चात यूरोप में जो है वो कृषि, व्यापार, उद्योग, साहित्य आदि आदि कई सारे क्षेत्रों में भी काफ़ी प्रगति हुई। तो फ्रेंड्स इस तरह और भी सभी चैप्टर का यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को अपने सुंदर से हाथों से सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन पर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाता रहूँगा। और यदि आपको इस सभी क्वेश्चन अच्छा से समझ आ गया होगा तो बहुत अच्छी बात है, और यदि नहीं अच्छा से समझ आया होगा तो आप इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप कॉपी में लिख ले, और आपको जब तक आपका एग्जाम्स नहीं हो जाता है तब तक आपको हमेशा रिवीजन करते रहना है ताकि आपको याद हो जाए। तब तक के लिए थैंक्स।